नमस्कार, स्वागत है हमारे अपने इस चैनल gardening with reena में। मैं रीना उड़ीसा से। ये आप देख रहे हैं, इसमें मिक्स्ड बल्ब्स हैं। जो tropical waterlily होते हैं उनके बल्ब्स फॉर्म होते हैं। बल्ब जब विंटर सीज़न डोरमेंसी से जब waterlily बाहर निकलता है तब उसमें आप जब रिपोर्टिंग करते हैं तो रिपोर्टिंग के टाइम पे आपको प्लांट में बहुत सारे छोटे-छोटे बल्ब्स भी मिलते हैं जो मदर प्लांट से आप सेपरेट कर सकते हैं। जो सेपरेट हो जाता है उन बल्ब्स को आप सेपरेट करके उसके बाद आप उसकी केयर कैसे करेंगे उसके बारे में आज मैं बताने वाली हूँ। ये कुछ आप बल्ब्स जो देख रहे हैं इसमें तीन चार ट्रॉपिकल वैरायटी के ये बल्ब्स हैं जो एक साथ मिक्स है। एक्चुअली ये सस्ते वाले waterlily है, कॉस्टली वैरायटी नहीं है। और जो थोड़े कॉस्टली वैरायटी के बल्ब्स waterlily के बल्ब्स है वो सेपरेटली मैंने सिंगल सिंगल डब्बे में रख रखा है। बट इसमें टीना, डॉबेन और लिंच से ऊड, नाइट ब्लूमिंग वो जो है थोड़े कम रेंज के जो 200, 250, 300 तक के हैं उन सभी को मैंने एक साथ एक डब्बे में रख रखा है। इसमें आप जब सेपरेट करते हैं उसके 15 से 20 दिन के अंदर ही आपको उसमें स्प्राउटिंग देखने को मिल जाती है और उसके ट्रू लिप्स भी देखने को मिल जाते हैं, जिससे आपको पता चल जाता है कि ये जो प्लांट है वो कौन से वैरायटी का है। क्योंकि सभी वैरायटी के पत्ते जो है वो थोड़े ना थोड़े बहुत डिफरेंट होते हैं एक दूसरे से, तो आपको उससे पता चल जाता है कौन से वैरायटी के बल्ब हैं। आपको कुछ इसमें पॉइंट्स में शेयर करूंगी जिससे आपको आसानी से पता चलेगा कि आपके पास जो बल्ब है वो कौन सा हेल्दी बल्ब है और कौन सा ख़राब हो चुका है बल्ब। फिर मैं ऐसे सेकंड बात बताऊंगी, इन्फॉर्मेशन उसमें मैं बताऊंगी कि आपको कैसे ट्रीट करना है इसको ताकि वो लंबे समय तक आप उसको बनाए रखें अपने पास। तीसरा बताऊंगी आसानी से उसको कैसे स्प्राउट करें। सबसे पहले हमें फंगिसाइड से थोड़ा सा ट्रीट कर देना होता है। एक्चुअली मैंने इसे ऑलरेडी ट्रीट किया हुआ है, सिर्फ आप लोगों को दिखाने के लिए मैं एक पिंच इसमें फंगिसाइड मैंने डाल दिया। बहुत ज़्यादा फंगिसाइड का इस्तेमाल नहीं करना है, थोड़ा सा फंगिसाइड लेकर, और इसमें पानी भी बहुत कम है, लगभग हाफ लीटर पानी होगा, और उसमें मैंने वन पिंच जैसा फंगिसाइड इसमें डाल दिया है। जो भी आपके पास फंगिसाइड है पाउडर वाला, वो पाउडर फंगिसाइड आप पानी में मिला के लगभग पंद्रह मिनट के लिए सभी ट्यूबर्स को छोड़ दीजिए। ये कॉमन है सभी waterlily के लिए, हार्डी हो या ट्रॉपिकल हो, आपको ट्रीटमेंट से ट्रीट करना ही पड़ता है। उसके बाद ऐसा प्लास्टिक के जार में मैं रखूँगी, तो इसके ऊपर जो कवर है उसे हटा दूँगी, जिससे आपको आसानी से समझ आएगा कि इसमें कितना पानी है और क्या है। एक्चुअली इसमें हाफ से थोड़ा ज़्यादा पानी है, आ, मैं कवर अभी हटा दूंगी तब आपको अच्छे से क्लियरली पता चलेगा डब्बे के बारे में। तो ये जो डब्बा है वो भी हाफ लीटर का है, जिसमें मैंने सिक्सटी परसेंट जैसा पानी क्लीन वाटर रख रखा है। ये ट्रीटमेंट होने के बाद पंद्रह मिनट रखने के बाद हमें इसे क्लीन वाटर से थोड़ा सा वॉश कर लेना होता है। एक बार बस हल्के से क्लीन पानी में डुबो के निकाल दीजिए। उसके बाद हम इसको डब्बे में ऐसे डाल सकते हैं। तो ये जो सबसे बड़ा आप बल्ब देख रहे हैं, एक्चुअली ये पूरी तरीके से डॉर्मेंट हो गया था। ये ऑस्ट्रेलियन वैरायटी का waterlily है। इसका वीडियो मैंने ऑलरेडी शेयर किया है अपने चैनल पे, आप उसे देख सकते हैं। ऑस्ट्रेलियन वैरायटी जो कलर चेंजिंग होता है, इसका ये सिंगल पेटल वाला है। ये पूरी तरीके से डॉर्मेंट हो गया था, तो अभी इसे मैं रिपोर्ट करूँगी। तो पहले थोड़ा स्प्राउटिंग हो जाए, इसमें लीव्स निकल जाए, उसके बाद मैं इसमें रिपोर्ट करूँगी। तो जैसे आपने देखा, मैंने इसे जब डाला तो वो नीचे बैठ गया है, पानी में फ्लोट नहीं कर रहा है। तो पानी में फ्लोट नहीं करने का मतलब है कि जो ये बल्ब है जो पानी में फ्लोट नहीं कर रहे हैं, मतलब उनके अंदर में जान है और वो हेल्दी है। ऐसा नहीं है कि आप बहुत बड़ा बड़ा बल्ब रखेंगे तो ही वो हेल्दी होता है। छोटे छोटे बल्ब भी बहुत हेल्दी होते हैं और उनसे बहुत ही अच्छे हेल्दी प्लांट्स डेवलप भी होते हैं। पर अगर आप उनको सही समय मिलता है, सही क्लाइमेट मिलता है, तो वो ऑटोमेटिकली उसमें ग्रोथ आ जाती है। आप उसको न्यू प्लांट बना सकते हैं। तो ये सभी आप जैसा देख रहे हैं सभी नीचे बैठ चुके हैं। अब मैं इनको रख दूंगी। कहाँ रखूँगी, नेक्स्ट पॉइंट। जैसे मैंने इसमें पानी रखा, अब इसको मैं शेडी एरिया में रखूँगी। मैं अपने टेरेस पे ही प्लांट्स के साइड बीच में ऐसे जगह पे रख दूँगी जहाँ पे इसे धूप ना मिले। तो आपको पानी हर दिन आप चेंज करेंगे तो भी ठीक है, क्योंकि प्लांट जो ग्रो करेगा वो पानी से ही ग्रो करेगा। तो ये लगभग थ्री डेज़ के बाद का है, देख लीजिए तीन दिनों में ही अभी एक्चुअली इसकी ग्रोइंग टाइम है। तो मात्र थ्री डेज़ में इनमें कितने लीव्स निकल चुके हैं। जब मैंने रखा था उस समय इतने लीव्स नहीं थे, उसमें छोटे-छोटे पत्तियां थे और बहुत कम थे। और आप भी आप देख सकते हैं अभी इसमें देखिए बहुत सारे लीव्स हैं, पर अगर हम इसे अभी बार बार निकालेंगे डालेंगे तो इसके जो लीव्स हैं वो ख़राब हो सकते हैं, क्योंकि ये पानी में लगे हुए हैं, पानी में स्प्राउट हुए हैं, तो वो बहुत ही सॉफ्ट है, इसलिए बहुत ही हल्के हाथों से उसको देखना होता है। और अभी इसे मैं कुछ दिनों के लिए रख दूंगी। और तो लगभग आपको रखे हुए मुझे वन वीक हो गए हैं। अब सेवन डेज़ के बाद मैं इसे आज सबको एक साथ रिपोर्ट कर दूंगी। ये एक बड़ा टब है, चालीस लीटर का टब है। इसमें मैं मिट्टी को देखिए, मैंने इसमें थोड़ा फंगिसाइड मिलाकर और अच्छे से मिक्स कर दिया है और सॉफ्ट कर दिया मिट्टी को, जिससे कि जो न्यू लीव्स उसके सॉफ्ट सॉफ्ट लीव्स है वो उसमें डैमेज ना हो, और जो ट्यूबर्स है उसको बस उसमें हल्का सा ऊपर ऊपर रख देना है।
बहुत ही हल्के हाथों से निकालना है जिससे कि पत्ते और ट्यूबर्स के जो न्यू ग्रोथ है उसे डैमेज नहीं होना है। ये सभी देखिए कितने अच्छे मात्र सेवन डेज़ में ही इतने अच्छे इसमें स्प्राउटिंग हो चुकी है। और कुछ जो एक दो बल्ब मैंने बाद में डाले थे उनमें स्प्राउटिंग नहीं हुई है अभी अच्छे से, तो उनको फिर से वैसे ही रख दूँगी स्प्राउटिंग के लिए, पर इसे अभी इसमें लगा देते हैं। और ये जो टब है बाहर खुले में रखा हुआ है, पूरे दिन की इसे धूप लगती है और इसको लगाते जाना बिल्कुल हल्के हाथों से, क्योंकि जब तक इसे मिट्टी का न्यूट्रिशन नहीं मिलेगा तो इसकी ग्रोथ फास्ट नहीं होगी और जो इसके ट्रू लीव्स है, जो एक्चुअल लीव्स है वो नहीं आएंगे। ऐसे ही आपको सॉफ्ट लीव्स की डेवलपमेंट ही देखने को मिलेगी। इसलिए पानी में भी आपको बहुत लंबे समय तक बल्ब्स को नहीं रखा जाता है। और जो ये दो चार बल्ब आप देख रहे हैं जिनमें स्प्राउटिंग जस्ट स्टार्ट हुई है, इनको वापस से मैं डब्बे में रख दूँगी। इनको आ, बाकी जिनमें स्प्राउटिंग है उनको लगा दूंगी। और ये जो बड़ा वाला बल्ब साइड में देख रहे हैं, इनको अभी इसमें मैंने नहीं लगाया है, इसको अलग पॉट में लगाऊंगी क्योंकि मैंने बताया था ये ऑस्ट्रेलियन वैरायटी का है, ये थोड़ा कॉस्टली वैरायटी है, तो इसको मैं अलग से लगाऊंगी एक छोटे से टब में। और जो बाकी था इसमें टीना, लिंडसेवुड, नाइट ब्लूमिंग और डोबेन पर्पल जो है वो सबको मैंने इसमें लगा दिया है। ये आप एक देख रहे हैं ये प्लांट, ये I think ये डिस्पैच होगा, ये मनिकम का प्लांट ऑर्डर है, दो इसमें प्लांट है जो डिस्पैच होने के लिए रखे हुए हैं। फंगी साइड में मैंने उसे डुबा रखा है, साइड में जो लीव्स दिख रहे हैं waterlily के। अब इनको फिर से हाफ बॉटल पानी डाल दूँगी और उसको वही शेडी एरिया में रख दूँगी। आप या तो टेरेस में जहाँ आपका गार्डन एरिया है, जहाँ बहुत सारे प्लांट है, तो शेडी एरिया होता है और थोड़ा अंधेरा बना रहता है, उस साइड में आप रख सकते हैं इस डब्बे को। डायरेक्टली मिट्टी में अभी पानी देंगे तो पूरा पानी ख़राब हो जाएगा, पूरी मिट्टी उड़ जाएगी, तो इसलिए मैंने ये एक छोटा सा प्लास्टिक ले लिया है। ये देखिए तब तक इधर मेरा एक डब्बे में पानी भी भर गया। सिर्फ आधा ही बॉटल पानी लेना है, पूरा बॉटल भर के कभी भी पानी ना लें। और हमेशा चेंज करते रहे, ऑल्टरनेट डेज़ पे वाटर को चेंज करते रहे, जिससे कि न्यूट्रिशन अच्छे तरीके से सारे बल्ब्स को मिलते रहे और उसकी ग्रोथ भी अच्छी हो और ख़राब नहीं हो कोई भी बल्ब। ये मैंने इधर रख दिया है, इसको मैं रख दूँगी बंद करके। तब तक पानी इधर भर रहा है, ये भी ऑलमोस्ट भर ही चुका है। ये, ये लगभग फिफ्टीन डेज़ के बाद का है। जो मैंने टब में लगाया था उसमें ट्रू लीव्स देखिए, ट्रू लीव्स मतलब जो एक्चुअल उसके लीव्स के कलर है वो सभी आपको दिखने लग गए हैं। जितने भी बल्ब्स मैंने लगाए थे उनमें स्प्राउटिंग तो पहले से थी ही, पर जो स्ट्रॉन्ग अच्छे से जो लीव्स आते हैं वो भी आने लग गए हैं लगभग। और ये फिफ्टीन डेज़ में प्लांट में ब्लूमिंग तक भी आ जाएगी। मार्च के एंड तक में ये प्लांट फिर रेडी भी हो जाएगा सेलिंग के लिए।
और भी देखिए इसमें है, इसमें भी बल्ब्स लगाए थे, उसमें तो बहुत अच्छे मेच्योर लीव्स आ चुके हैं। अभी पता चल रहा है लीव्स को देखकर ही कि इसकी कंडीशन कि ये बहुत ही मेच्योर। देखिए इनमें फ्लावरिंग भी स्टार्ट हो गई है, फ्लावर्स भी इनमें आ चुके हैं। ये और फिफ्टीन डेज़ में बहुत ही अच्छे हो जाएंगे। कुछ और ये सब वैरायटी है जो बल्ब से लगे हुए हैं, इन सब में भी ग्रोथ आप देख सकते हैं। ऐसे पूरे धूप में उनको रखना है और आपको बहुत ही पानी चेंज करते रहना है। कुछ ये जो मैंने अपने रखे हुए हैं डब्बे में, ये थोड़े कुछ कॉस्टली वैरायटी के हैं। इसका भी बल्ब देखिए स्प्राउटिंग हो गई है, इनको भी लगा दूंगी मैं सेपरेट सेपरेट पॉट में। और कुछ और भी है जो अभी स्प्राउटिंग स्टार्ट हुई है। तो मैंने जैसे बताया था जो थोड़ा कॉस्टली वैरायटी उनको मैं सेपरेट सेपरेट छोटे छोटे डब्बों में रखती हूँ। तो ऐसे छोटे छोटे डब्बे में रखूँगी। और ये सब थोड़े कॉस्टली वैरायटीज़ होने की वजह से बहुत ज़्यादा इन सब की सेल नहीं होती है और मैं इन सबको ज़्यादा सेल नहीं करती हूँ। अभी ये सब रेडी नहीं हुए हैं, ये सब अभी छोटे छोटे बल्ब हैं, इनको लगाऊंगी। उसके बाद कुछ टाइम, एक महीने के लगभग, एक महीने में ये लगभग तैयार हो जाना चाहिए। तो बस ऐसे ही आपको भी अपने बल्ब्स को ख्याल रखना है। और मेरे गार्डन में कुछ waterlily, जो Hardy waterlily भी ब्लूम करने स्टार्ट कर दिए हैं, वो सब भी देख लीजिए। जो waterlily जब ब्लूम करता है तो देखने में बहुत ही सुंदर लगता है। और रिपोर्टिंग के टाइम पे तो हमें मार्च में बहुत सारे बल्ब्स भी मिलते हैं, तो अभी मार्च में रिपोर्ट कर लेना चाहिए सभी waterlily plants को। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब।